आप सभी को इस बाइक की प्रोस के बारे में बताने वाला हूँ लेकिन उससे पहले मैं आप सभी को दिखा देता हूँ कि ही इसमें क्या ही आप देख सकते हैं इसके पूरा है जब के इसके अपना अंदर शाफ नहीं कर सकते हैं उसके बात फिर मैंने लगाया है यह पीछे का जो अपना रेयर बेख ऑइल होता है इसके प्रोटेक्शन मैंने यह लगाया है यह मैंने Amazon से purchase किए हैं और इसका price लगबक मुझे परा Rs.500 फिर मैंने टीसरा चीज इंस्टॉल किये है यह यह भी मैंने automation ब्रास इंसे बाइए करना लुटिक चे इसका प्राइस किरें हैं इसका कौन के बारे में बात करूंगा जो सबसे ज़्यादा होता है और हर लोग को यह परिशानी जहलना पर रहा है जिन जिनों ने यह जी एडवेंचर बाइक लिए है जो मैंने बाइक लेने के तीन दिन बात ही मुझे दिखने को मिला वह हो गया रस्टिंग इस इस बाइक में इत पर म्ह׏ं हुआ हुआ अलांके इस प्र में उन्हां फोस्ता l cock tap को मैं दिखा देसे में पुन हो रहा है और लेकिन अब जो दुसरे के हो रहा happening को आप लोग को दिखाता हूं अंदर यह हो रहा है तो चोटा कि आपको इसप्रू में भी दिखने को मिल जाएगा जैसे य पहलाकि इस प्रमेन्प होता नहीं है अगर उस जगह इस प्र्च कर डिंछ ऑप जग zit मैं आप दिखके हैं एज आश्स पहले उसमें जगह प्लिवर करने के कारण आप यहें को दिखता हू Barnes यह देख और तरफ यह स्थच भी है धाटिए ऐहां पे भी रस्टिंग हो रहा है फिर जोटा-चोटारा स्थच आपको इस्कुरू में भी तिकने को दिखने को मिल जाएगा तो रास्टिंग तो एजडी एडवेंचर में है कंपनी वाले को बोल भी दिये तभी वह लोग को एक्षन नहीं ले रहे इसके उपर में इसकी सेकेंड कॉंच जो है वह हीटिंग इसू हीटिंग इसू होता है लेफ्ट लेक के तरफ मुझे कभी हीटिंग फिल हुआ नहीं र पर से यह होता है अपना साइलेंसर गरम और साइलेंसर इतना नजदिक होने के कारण पूरा हीट यह यहां पर अपने राइट लेक पे लगता है लेकिन इस बाइक में आपको हीटिंग इसू ज्यादा तर सीटी में देखने को मिलता है मैंने सीटी में ज्यादा यह फेस किय तो उसके कारण क्या होता है ही ज्यादा होता है और मैंने यह प्रोब्लेम सिफ सीटी में ही फेस किये है हाईवे के लिए best है हाईवे में आपको कोई प्रोब्लम होगा नी लेकिन हाँ जैसे फार्स सर्विसिंग नहीं करने के पहले इसका हीटिंग इसू थोड़ा जी था लेकिन फार्स सर्विसिंग करने के बाद थोड़ा सा कम हुआ है तो देखते हैं अभी अगर सेकेंड सर्व wind screen है यह क्या करता है helmet अपना लगा के रखते हैं जब अपना चलाते हैं तो जब wind आता है वह wind क्या करता है यहां से direct यहां पर हिट करके direct अपने आख पे लगता है without helmet मैंने इसको चला के देखा था मुझे काफी टकलिफ हुआ चलाने में अपने आख पे लगता है जिसके कारण सामने का वीजन क्लियर नहीं होता है तो हेलमेट लगाने से भी अपने को क्या है ग्लास बन करके चलाना पड़ता है तो इसका सोलीशन है कि एक wind राइजर आपको लगाना पड़ेगा इसके बाद अपना फॉर्ट कॉन्स है तो आपको दिखाया भी था Bluetooth connectivity का वीडियो मैंने बनाया था उसमें मुझे प्रोब्लेम हो रहा था और सेकेंड टाम मैंने वीडाउट वीडियो भी बनाया तो उसमें क्या हो जाता है लेकिन अगर अपना मूबाइल पोकेट में डाल देते हैं तो फाइप मिनिस के बाद वह क् सिगनल दिखाने लगता है तो Bluetooth connectivity में फोन कॉल और मैसेज के लिए तो बेस्ट है लेकिन लोकेशन के लिए वह बेस्ट है निए अपने अप्डेट करके उसे ठिक कर सकते हैं और अभी फिफ्ट कॉन्स जो मुझे बाइक लेने का समय लगा वह है बाइक की फिनिसिंग सो दे सकते हैं यह सब में फिनिसिंग है और अशोसोन भी जाता है यह कर इंजिन में भी चाहँ इसके इंजिन का शिल्वर पार्त इसका इस तरह उंगली लगा के देखेगा यह जादा सार्फ जैसे अगर अपना उंगली यहां पर जोर से घसे तो यहां पर उंगली कर जाएगा इधर का भी स्मूट फिनिसिंग एकदम राफ है स्मूट फिनिसिंग है नहीं तो यह इस दी वाले बील क्वालिटी में थोड़ा उनको ध्यान देना चाहिए था बील क्वालिटी इससे और बेटर हो सकता था तो शिक्स नंबर कॉन्स मुझे यह लगा इस बाइक में इस बाइक का तॉप के साथ इसमें क्या हुआ और एक बर्निंग इसमेल सा आने लगा सायद यह प्रोब्लेम मेरे बाइक में है मुझे लगता नहीं कि कि 350 cc एप्रोक्स 150 160 km स्पिट तो देना चाहिए लेकिन मुझे 125 126 हाटली टोप इसमेल मेरा जा रहा था 125 126 तोप इसमेल करने के समें जो ब मुझे लागा सिट की कुसिनिंग जैसे अगर आप 100 150 ट्रेवल करते हैं तो उसमें आपको इतना मालूम नहीं परेगा लेकिन अगर आप 200 km से ज्यादा ट्रेवल कर रहे हैं बंब होने लगता है तो यह प्रोब्लेम मैंने फेस किये थे जब अपने 300 km प्लास ट्रेवल कर र कंवा लेकिन सबसे ज्यादा प्रेकिंग में य pig अपाल इसकी सेकेंड़ ज्यादा इसकी सेकर है राइडिंग इसकी से को से राइडिंग कमफर्ट काफी बात कर दो और दिखाता हूं इस जब अपने बैच बहरते है तो अपना यो होता है хозя more फिर अपना जो लेग होता है लेग भी फुली इस रेता है और फिर अपना जो आर्म्स होता है अप जितने भी लोंग राइड आप करेंगे उतना आपको comfort देता है तो इस बैक में जैसे मैं आप बीटाफ 500 km चलाया है तो 500 km में मुझे कोई प्रोब्लम आया नहीं कर अच्पेंशन का में एक इस्तोरी बताना चाहता हो मैंने बाइक पड्चेस करने के ढूंज मेरा पपपा का बेकबॉन पेंट हुआ था जिसके कारण मुझे पपा को डुक्तर के पास मेरा का पास पनी पलसर है तो पलसर में ने बेठा नहीं सकता था क्योंकि पलसर का करता है तो मैंने सोचा एच नों में ने कि जाने तो में लेके गया तो लेकर जाने के बाद श्चब अपना पहुंच आपको में पुछा कि पिछें आपको कुछ भी जरड़ फिल किये कुछ भी आपको बेकबॉन पे नहीं तो पपा ने बोला कि हलका सब भी उनको बेकबॉन पेंड हुआ है तो कॉम्फोर्ट के मामल में में पिलियन के लिए राइडर केले बेस्ट और चौठा प्रोस है इसकी मोट इसकी तीन मोट आता है रोड मोट, रेन मो पर्फोर्टा है ताकि अगर रेन के समय एजिली प्रेस तो इसलीप ना करें और थारड्ट ओफ रोड मूट में आपका भैक का एविएस टोटेली खुल जाता है और आप उसका मजा ले सकते ओफ रोड़िंग में त्रिफ्टिंग करने के लिए इसमें यह एज एडवेंजर म फिफ्टी केजी का समान रखके चलाया है तो परफोर्मेंस के लिए तो मैं इससे थमसब देता और इसकी छाटवा प्रोस है इसकी ट्रोटल इसकी ट्रोटल काफी मस्थ है जैसे आप एक दो नमबर गरेड पर चला रहे हैं जैसे आपको मान लीजिए को एक गारी को क्रोस करन आप जस्त्रोटल कीजिये आपकी बाइक उससे ओवर्टिक कर लेगा तो इसका पिकप दो तीन नमबर गेर पे काफी मस्त जेता है स्काफी मस्त है दो नमबर और तीन नमबर यह हुआ मेरा पर्सोनली प्रोस और को ने इसमें बताया हला कि मैं छे मैना ही हुआ है चलाते हुए इस बाइक को यह अगर बता दू कि मुझे पूरी बाइक के बारे में जनकारी हो गया तो यह मैं तोटली रॉंग हो गा उसके लिए तो आभी रात भी हो चुका है तो इस व